करनाल लोकसभा चुनाव के साथ साथ करनाल विधानसभा सीट का चुनाव बीजेपी के लिए नाक का सवाल बन गया है। प्रदेश में मुख्यमंत्री का चेहरा बदल गया। मनोहर लाल खट्टर से मुख्यमंत्री का ताज छीनकर कुरुक्षेत्र से सांसद नायब सैनी के सर पर पहनाकर पार्टी ने बड़ा ओबीसी कार्ड खिला है। कयास ये लगाए जा रहे थे कि पहले लोकसभा चुनाव होंगे और उसके बाद विधानसभा चुनाव, लेकिन इसी बीच कानूनी प्रावधान के तहत करनाल लोकसभा सीट के बाई इलेक्शन की घोषणा हो गई, जहाँ भाजपा ने प्रदेश के नवनियुक्त मुख्यमंत्री नायब सैनी को करनाल विधानसभा सीट से अपना प्रत्याशी बताया। अब कहा यह जा रहा है कि लोकसभा और करनाल विधानसभा का बाई इलेक्शन एक साथ होगा। ऐसे में करनाल की इन दोनों सीटों का चुनाव अब पार्टी की नाक का सवाल बन गया है, क्योंकि करनाल सीट पर जीत का दारोमदार अब प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री यानी मनोहर लाल खट्टर, प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री नायब सैनी और ऊपर से इन दोनों पर भरोसा करने वाले पार्टी आला कमान पर होगा। ऐसे में राजनीतिक विशेषज्ञ भी इस बात को मानते हैं कि करनाल लोकसभा और विधानसभा सीट पार्टी के लिए नाक का सवाल बनने वाली है।
करनाल लोकसभा एक बड़ी महत्वपूर्ण सीट है और इस बार भाजपा ने अपने दो बड़े चेहरे यहाँ से उतारे हैं। लोकसभा के लिए पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर व करनाल विधानसभा के लिए मौजूदा मुख्यमंत्री नायब सैनी को टिकट दिया गया है। ये चुनाव इस बार भाजपा के लिए नाक का सवाल है, क्योंकि ऐसे दो बड़े नेता उतारे गए हैं जिनका पार्टी में काफ़ी ऊंचा कद है और आला कमान में भी उनका ठीक ठाक पहुंच है। वैसे करनाल सीट ब्राह्मण सीट मानी जाती रही है लोकसभा की, क्योंकि यहाँ से चार बार चिरंजी लाल शर्मा सांसद रहे हैं और 2004 और 2009 में अरविंद शर्मा यहाँ से सांसद रहे कांग्रेस के टिकट पर। लेकिन 2014 में ये सीट पंजाबी सीट बन गई, क्योंकि यहाँ से अश्विनी चोपड़ा जो है वो सांसद चुने गए और 2019 में संजय भाटिया यहाँ से सांसद बने। इस बार इस सीट पर भाजपा ने अपनी जहाँ सारी ताकत झोंकनी है, वहाँ एंटी इनकम्बेंसी भी इस बार नज़र आने वाली है, क्योंकि इस सरकार को चलते हुए साढ़े नौ साल हो गए हैं और साढ़े नौ साल में सरकार की थोड़ी बहुत एंटी इनकम्बेंसी बनी जाती है। इसके बावजूद यहाँ पर भाजपा ने अपनी पूरी ताकत झोंकनी है। कांग्रेस ने अभी तक दोनों सीटों पर अपने उम्मीदवार तय नहीं करे हैं। कांग्रेस अभी अपने उम्मीदवार को तलाश रही है, लेकिन यदि कोई बड़े मजबूत उम्मीदवार कांग्रेस यहाँ से उतार देती है तो कांटे का टक्कर हो सकती है। अभी ऐसा लग रहा है कि असली मुकाबला जो है यहाँ पर कांग्रेस और भाजपा के बीच ही होना है।
कौन जीतेगा, कौन हारेगा, किसका पलड़ा भारी रहेगा, इसका फैसला कांग्रेस के उम्मीदवारों का फैसला होने के बाद ही लिया जा सकेगा।
करनाल विधानसभा सीट बीजेपी के लिए कितनी महत्वपूर्ण है, ये तो आपने सुन ही लिया। इस सीट की जीत हार के साथ साथ ही आगामी कुछ माह में होने वाले हरियाणा विधानसभा चुनावों की राह भी तय हो जाएगी। अब आप देखो अपने आसपास की हर खबर Ambala Breaking News पर। अंबाला से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल या एंड्रॉयड फोन के प्ले स्टोर से आज ही हमारी app Ambala breaking news download करें। अगर आप भी हमें कोई खबर देना चाहते हैं तो हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पर वीडियो भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine three one five three four double eight six eight.